सांसद हैं और अब अखिलेश यादव को सीधे तौर पर चुनावी तौर पर जो टक्कर है वो देते हुए नजर आएंगे। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, करहल से बघेल को यहां पर चुनावी मैदान में उतारा गया है। बघेल का जो नामांकन है वो यहां पर सामने आ रहा है। बीजेपी की तरफ से उम्मीदवार केंद्रीय मंत्री हैं एसपी बघेल। हालांकि कुछ नाम जरूर सामने आ रहा था, लेकिन इंतजार था कि आखिर किस तरह से यहां पर सामने आते हैं। तो करहल से SP Singh Baghel का नामांकन। आगरा से सांसद हैं बघेल, एक लंबा राजनीतिक करियर उनका यहां पर रहा है और अब सीधे तौर पर अखिलेश यादव को टक्कर देने के लिए चुनावी मैदान में यहां पर उतरते हुए नजर आएंगे। तो बीजेपी ने अखिलेश यादव के खिलाफ करहल सीट से केंद्रीय मंत्री SP Singh Baghel को चुनावी मैदान में उतारा है। और अब क्योंकि करहल जो है वो खासतौर से समाजवादी पार्टी का गढ़ माना जाता रहा है, ऐसे में एक टक्कर देते हुए जरूर नजर आएंगे SP Singh Baghel. तो बीजेपी ने अखिलेश यादव के खिलाफ करहल सीट से SP Singh Baghel को चुनावी मैदान में उतारा है। अमित सिंह हमारे सहयोगी ज्यादा जानकारी के लिए। अमित, बड़ी खबर आ रही है इस वक्त, बीजेपी के खेमे से कहा जा सकता है कि SP Singh Baghel को चुनावी मैदान में उतारा गया है, फिलहाल क्या तस्वीर?
बिल्कुल, केंद्रीय मंत्री, केंद्रीय राज्य मंत्री एसपीएस बघेल को चुनावी मैदान में उतारा गया। Karhal Vidhansabha seat से एसपीएस बघेल बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे अखिलेश यादव के खिलाफ। और इस वक्त एसपीएस बघेल जो है वो जिला कलेक्ट्रेट दफ्तर के अंदर मौजूद है। मैं आपको तस्वीरें दिखाऊं, थोड़ी देर पहले यहीं से वो अंदर गए हैं और इस वक्त अपना नॉमिनेशन फाइल कर रहे हैं। उनके साथ मैनपुरी के जो जिला अध्यक्ष हैं बीजेपी के वो भी साथ में मौजूद हैं। और, और एसपीएस बघेल के साथ के बारे में जो कहा जाता है कि वो, वो पहले सुरक्षा में तैनात थे। मुलायम सिंह यादव को, मुलायम सिंह यादव सबसे पहले उनसे प्रभावी होकर उनको टिकट दिया, वो चुनाव जीते, उसके बाद वो राज्यसभा सांसद भी रहे। राज्यसभा सांसद के बाद अब उसके बाद अब बीएस, बीएसपी से ज्वाइन किए थे। बीएसपी के बाद वो बीजेपी में आए और बीजेपी में आने के बाद वो केंद्रीय मंत्री बने हैं, केंद्रीय राज्य मंत्री हैं, कानून मंत्री हैं, केंद्रीय राज्य कानून मंत्री हैं फिलहाल वो। और वो अखिलेश यादव को चुनौती देंगे Karhal Vidhansabha seat से। Karhal Vidhansabha seat पे आज ही जैसे ही अखिलेश यादव जिला कलेक्ट्रेट दफ्तर से निकले हैं नामांकन करके, उसके बाद सीधे एसपीएस बघेल यहां पहुंचे हैं और एसपीएस बघेल अंदर इस वक्त मौजूद है। मैं आपको तस्वीरें दिखाऊं, ये जिला कलेक्ट्रेट दफ्तर है और यहां पर आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि यहां पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। तो चुनाव को, Karhal Vidhansabha seat की जो चुनाव है उसको और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए बीजेपी ने इस क्षेत्र के बड़े नेता जो कि केंद्रीय राज्य मंत्री हैं एसपीएस बघेल, उन्हें चुनावी मैदान में उतारा है। जी
अमित, देखिए यहां पर अखिलेश यादव ये साफ कर चुके हैं कि नॉमिनेशन महज एक नॉमिनेशन नहीं बल्कि एक मिशन है जो किस तरह से इसके नतीजों के जरिए सामने आएगा, जिसे कई सदियों तक याद किया जाएगा। आत्मविश्वास उनमें साफ तौर पर देखा जा सकता है। ऐसे में बघेल को चुनावी मैदान में बीजेपी की तरफ से उतारना किस रणनीति की तरफ इशारा?
देखिए, रणनीति साफ है। अखिलेश यादव बड़े चेहरे, सबसे बड़े चेहरे हैं इस वक्त समाजवादी पार्टी के। वो प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, साथ ही साथ समाजवादी पार्टी के मुखिया हैं। तो जाहिर तौर पे एसपीएस बघेल को उनके सामने उतारना चुनावी मैदान में वो BJP की एक अलग स्ट्रैटेजी है। एसपीएस बघेल भी इस इलाके की अगर हम बात करें तो इसको बखूबी जानते हैं, इस इलाके के बड़े नेता हैं, केंद्र में मंत्री हैं। अब कई जगहों पर स्टेज पर वो प्रधानमंत्री मोदी के, के साथ में बगल में खड़े हो दिखे। तो जाहिर तौर पर एक स्ट्रैटेजिकली BJP का ये मूव है, चुनाव को और इंटरेस्टिंग बनाने की मूव है, जहां एक तरफ अखिलेश यादव हों या फिर उनके जो समर्थक रामगोपाल यादव पहुंचे हुए थे यहां पर अखिलेश यादव के साथ नॉमिनेशन करने के लिए, धर्मेंद्र यादव यहां पर थे। सबने ये, ये कहा कि एक किसी ने कहा कि एक लाख से ज्यादा वोटों से अखिलेश यादव जीतेंगे, तो किसी ने कहा कि डेढ़ लाख से ज्यादा वोटों से जीतेंगे। लेकिन इस चुनाव को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए एसपीएस बघेल को Karhal Vidhansabha seat से चुनावी मैदान में उतार रहे हैं।
जी ठीक, चलिए आप नजर बनाए रखिएगा इस सबसे बड़ी सियासी तस्वीर पर।
BJP तस्वीरें दिखाऊं तो किसी भी।
अमित आगे भी आपकी तरफ रुख करेंगे। तो अखिलेश यादव के खिलाफ अब किस तरह से बघेल को BJP ने चुनावी मैदान में उतारा है।